दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बहुत आसान भाषा में Point Rummy गेम खेलना सिखाएंगे। Point Rummy गेम क्या होता है और इसको कैसे खेलते हैं आपको पूरा video में बताने वाले हैं। आपको video जो है पूरा देखना है, बिल्कुल भी आपको video को स्किप नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों आपको सिखाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमने रम्मी सर्कल ऐप को डाउनलोड किया हुआ है और इसको जो है हमने यहाँ पर इंस्टॉल किया हुआ है। तो आप यहाँ पर कोई भी प्लेटफॉर्म जो है यूज कर सकते हो रम्मी खेलने के लिए। तो सब में जो है आपको Point Rummy का ऑप्शन मिल जाएगा। तो कैश गेम्स के अंदर आता है Point Rummy का ऑप्शन। तो दोस्तों जब भी आप Point Rummy पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है। ऊपर सबसे पहले आपको यहाँ पर प्लेयर्स को सेलेक्ट करना होता है। तो यदि आपको दो प्लेयर के साथ खेलना है, एक आप और एक आपके अपोनेंट, तो दो हो गए। और इसी तरीके से यदि आपको सिक्स प्लेयर के साथ खेलना है, एक आप और पांच अपोनेंट हो गए। तो आप जिस भी प्लेयर्स के साथ खेलना चाहते हो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक टर्म यूज करी जाती है पॉइंट वैल्यू। यहाँ पर आपको पॉइंट वैल्यू को सेलेक्ट करना होता है। तो ये पॉइंट वैल्यू का क्या मतलब होता है वो आपको समझना है ध्यान से। तो दोस्तों पॉइंट वैल्यू यहाँ पर 0.05 से शुरू होती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ध्यान में ये रखना है कि टोटल जो रम्मी में आप जो पॉइंट आप लॉस करते हो, जो मैक्सिमम आप पॉइंट लॉस करते हो वो होते हैं एट्टी, अस्सी पॉइंट। अस्सी पॉइंट आप मैक्सिमम जो है लॉस कर सकते हो। तो जो पॉइंट अस्सी है उसको आपको गुना करना होगा अपनी पॉइंट वैल्यू से 0.05। तो 80 के साथ यदि आप गुना करोगे 0.05 की तो यहाँ पर कितना निकल के आता है, चार रुपये। यानी कि यदि आप पॉइंट वैल्यू 0.05 को सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पर आप चार रुपये वाला गेम खेल रहे हो। इसमें आप मैक्सिमम जो है चार रुपये हार भी सकते हो और मैक्सिमम चार रुपये जीत भी सकते हो। ये मैक्सिमम बोल रहा हूँ मैं, आप ऐसा नहीं कि हर बार ही चार ही हारोगे। यदि आप ड्रॉप करोगे तो आपका केवल बीस ही पॉइंट जाएगा। तो बीस पॉइंट का वैल्यू कितना निकल के आएगा, बीस को जब आप मल्टीप्लाई करोगे 0.05 के साथ तो यहाँ पर एक रुपया निकल के आएगा। तो यदि आप ड्रॉप करोगे तो यहाँ पर आपका केवल एक ही रुपया जाएगा और बाकी आप यहाँ पर वो आगे डिपेंड करता है आप कितने पॉइंट यहाँ पर हारते हो या जीतते हो, उस हिसाब से आप यहाँ पर, अ, वैल्यू निकाल सकते हो। जितने पॉइंट भी आप यहाँ पर लॉस करते हो या विन करते हो उसको आपको सिंपली जो है मल्टीप्लाई करना होता है पॉइंट वैल्यू के साथ। ठीक है, तो आप यहाँ पर अभी जैसे मैंने 0.1 कर दिया तो ये कितने रुपए का गेम हो गया, 0.1 मल्टीप्लाई बाय 80, आठ रुपये का ये गेम आप खेल रहे हो। इसी प्रकार से आप यहाँ पर अब आसानी से जो है इस कैलकुलेशन को लगा के आप ये पता लगा सकते हो कि मैं यहाँ पर कितने रुपए का गेम खेल रहा हूँ, मैक्सिमम मेरा यहाँ पर कितना रुप-, रुपया जो है मैं लॉस कर सकता हूँ या विन कर सकता हूँ। तो ये आपको यहाँ पर कैलकुलेशन ज़रूर लगाना है, उसके बाद ही आपको यहाँ पर पॉइंट वैल्यू को सेलेक्ट करना है। अदरवाइज दोस्तों आपका बड़ा लॉस हो जाएगा, आपको पता नहीं लगेगा कि आप कितने रुपए का गेम खेल रहे हो और आप ज़्यादा रुपए जो आप यहाँ पर हार सकते हो।
ठीक है, तो ये इसलिए मैंने आपको समझाया है। Point Rummy यदि आप खेलते हो तो उसमें आपको ये टर्म जो है पॉइंट वैल्यू वाली, ये आपको समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये आपको सही से सेलेक्ट करना होगा। ऐसा नहीं आप कुछ भी सेलेक्ट कर कर दे रहे हो। आपको पता होना चाहिए कि आपके वॉलेट में कितने रुपए हैं। अभी मेरे वॉलेट में आप देखोगे यहाँ पर पाँच रुपये है, तो मैं यहाँ पर कैसे खेल सकता हूँ zero point two five? Zero point two five को मल्टीप्लाई करोगे अस्सी के साथ कितना हो जाएगा? तो ये तो बीस रुपये का गेम हो जाएगा। बीस रुपये तो मेरे वॉलेट में भी नहीं है, तो इस वाले पॉइंट वैल्यू का गेम तो मैं खेल ही नहीं सकता। तो इसलिए मुझे यहाँ पर देखना पड़ेगा कि मुझे यहाँ पर कितना पॉइंट वैल्यू सेलेक्ट करना चाहिए। जैसे अभी मेरे पास पाँच रुपये है तो zero point zero five multiply by eighty, चार रुपये, तो इस गेम को मैं यहाँ पर प्ले कर पाऊँगा। तो मैं आपको यहाँ पर खिला के दिखा भी देता हूँ। बाकी खेलने के जो नियम हैं वो यहाँ पर सेम वही है, जिससे आप जैसे आप डील खेलते हो या पूल खेलते हो, वही रूल आपको Point Rummy में भी लगाने होते हैं। और दोस्तों यदि आपको रूल नहीं पता है रम्मी खेलने के, तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, जिसमें मैंने बहुत ही डिटेल तरीके से, एक बच्चा भी जो है रम्मी खेलना सीख जाएगा, इतनी आसान भाषा से मैंने समझाया हुआ है। उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। वहाँ पर जाकर उस पर लिंक पर क्लिक करके आप उस वीडियो को जो है देख सकते हो और रम्मी खेलने के जो नियम हैं उनको सीख सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों अभी मेरे पास कार्ड आ गए और कार्ड मेरे पास ठीक ठाक है। मेरे पास यहाँ पर अभी तीन जोकर मेरे पास आ गए हैं, तो मैं यहाँ पर गेम को खेलूँगा और आपको दिखाऊंगा भी कैसे यहाँ पर कि यहाँ पर किस प्रकार से Point Rummy गेम खेलना होता है। ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूँ। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो अस्सी लिखा हुआ, your score अस्सी, तो मैक्सिमम जो है यहाँ पर आप अस्सी पॉइंट ही हार सकते हो। वैसे यहाँ पर आपको इक्यासी सौ हो रहा होगा, लेकिन मैक्सिमम जो है यहाँ पर अस्सी पॉइंट ही लॉस हो गए। आपके टोटल वैल्यू चाहे अस्सी से कितना भी ऊपर आए, नब्बे आए, पचानवे आए, तो भी आपका अस्सी ही पॉइंट मैक्सिमम यहाँ पर लॉस हो सकता है। ठीक है, तो अभी जैसा मैं यहाँ पर एक कार्ड जो है डिस्कार्ड कर देता हूँ और यहाँ पर गेम प्ले करके आपको दिखाता हूँ। तो हमारे पास दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो एक दस दस का सेट बन रहा है, तो हमने यहाँ पर सेट बना लिया है। लेकिन सबसे पहले आपको पता है हमको यहाँ पर एक प्योर सीक्वेंस बनाना होता है, फिर उसके बाद हमको यहाँ पर एक सीक्वेंस बनाना होता है। दूसरे में सीक्वेंस चाहे तो प्योर हो चाहे तो इम्प्योर हो। तो अभी तो हमारे पास यहाँ पर ना ही तो प्योर है ना ही इम्प्योर है। तो सबसे पहले तो हमको दो सीक्वेंस बनानी पड़ेगी। तो हमको कोशिश करना है कि कैसे भी करके हमारे जो है यहाँ पर एक प्योर सीक्वेंस और दूसरी यहाँ पर या तो इम्प्योर या तो प्योर। तो देखते हैं क्या होता है। सामने वाले ने अभी तो कार्ड नहीं उठाया है, हो सकता है कि वो ड्रॉप भी कर दे यहाँ पर। तो हम जो है यहाँ पर फिर एक रुपये यहाँ पर जीत जाएंगे।
तो देखते हैं क्या होता है। तो काफ़ी आसान है दोस्तों Point Rummy khelna, पूल और डील के मुकाबले तो काफ़ी आसान है, ज़्यादातर लोग इसी को खेलते हैं और मैं भी आपको प्रीफर करूँगा कि आप इसको ही खेलिएगा। स्टार्टिंग में Point Rummy khelna बहुत अच्छा है, आसान है, आपको ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है, तो आप भी इसको ही खेलिएगा स्टार्टिंग में। बाकी यदि आपको कोई डाउट है, आपको कोई सवाल है तो वो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, उसका जवाब मैं जल्द से जल्द देने की कोशिश करूँगा। तो अभी तो दोस्तों सामने वाला खेल नहीं रहा है, ऐसा लग रहा है कि उसके या तो नेटवर्क इशू है या फिर कुछ और दिक्कत है, क्योंकि टाइम जो है यहाँ पर उसका निकलता जा रहा है। तो मुझे पता है दोस्तों आप अभी समझ गए होंगे Point Rummy khelna, क्योंकि मैंने बहुत आसान तरीके से आपको बताया है कि Point Rummy में केवल पॉइंट वैल्यू आपको ध्यान में रखना है, पॉइंट वैल्यू ही है। यदि आपके पॉइंट वैल्यू समझ में आ गया तो आप जो है समझो Point Rummy khelna सीख गए। बस यही एक छोटी सी कैलकुलेशन आपको लगाना है कि जितना पॉइंट वैल्यू आप सेलेक्ट करते हो उसको आपको 80 से गुना करके देखना है कि कितने रुपए का गेम आप खेल रहे हो, मैक्सिमम इसमें कितना रुपया आप कमा सकते हो या फिर गंवा सकते हो। मैं ये नहीं बोलता कि कमाओगे ही, क्योंकि दोस्तों आपको पता है रम्मी जो है एक रिस्की गेम है, ऐसा नहीं कि आप 100% यहाँ पर विन ही करोगे। तो आप जो अपने रिस्क पर खेलिएगा। ये वीडियो जो है केवल एक एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, आपको बताना है कि Point Rummy game क्या होता है, कैसे इसको खेलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों सामने वाले ने तो खेला नहीं है, लेकिन हम जो है यहाँ पर गेम को खेलेंगे और यहाँ पर जो है हम तीन को ही डिस्कार्ड कर देंगे। तो हमको दोस्तों यहाँ पर प्योर सीक्वेंस बनाना है। अभी हमारे पास भी यहाँ पर प्योर सीक्वेंस नहीं बना है, सीक्वेंस तो बन गया है यहाँ पर, लेकिन प्योर सीक्वेंस नहीं बना है। तो कैसे भी करके हमको प्योर सीक्वेंस बनाना पड़ेगा। लेकिन मुझे लग रहा है कि सामने वाला प्लेयर जो है नहीं खेल रहा है, उसके या तो नेटवर्क में दिक्कत है, वो यहाँ पर मिडिल ड्रॉप हो जाएगा और उसका जो है 40 पॉइंट यहाँ पर चला जाएगा। मिडिल ड्रॉप में यहाँ पर 40 पॉइंट जाता है, यदि फर्स्ट ड्रॉप करता है तो फिर वो 20 पॉइंट जाता है। यदि 3 बार तक कोई प्लेयर मिस कर देता है, नहीं खेलता है, तो उसका जो है यहाँ पर ऑटोमेटिकली मिडिल ड्रॉप हो जाएगा और 40 पॉइंट जो है उसका यहाँ पर लॉस हो जाएगा। और 40 पॉइंट का वैल्यू यहाँ पर कितना हो जाएगा, 40 को गुना करना पड़ेगा 0.05 के साथ, तो यहाँ पर 2 रुपये निकल के आता है। तो 2 रुपये जो है यहाँ पर मैं विन कर जाऊँगा यदि अब की बार भी अपोनेंट प्लेयर गेम नहीं खेलता है।
तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो है चालीस पॉइंट अपोनेंट हार गया है और अभी जो है हम यहाँ पर लीव कर देंगे टेबल को। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारा जो है यहाँ पर बैलेंस जो है दो रुपये ऐड हो गया है। तो दोस्तों मैंने जो है यहाँ पर आपको बहुत ही आसान भाषा में सिखाया है कि Point Rummy गेम कैसे खेलते हैं। तो यदि दोस्तों आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है, यदि आपको समझ में आया है Point Rummy गेम खेलना, तो प्लीज़ वीडियो को एक ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। बाकी दोस्तों रम्मी से रिलेटेड और भी कंटेंट और भी वीडियोज़ यदि आप पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो में दोस्तों हम जल्द ही मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए दोस्तों take care and bye bye.